जय श्री कृष्ण दोस्तों, BS sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे संसार में बहुत ही अद्भुत मतलब जड़ी बूटियां हैं, वृक्ष हैं, पेड़ पौधे हैं, बहुत ही चमत्कारी हैं। आज मैं आपको एक ऐसे ही वृक्ष के बारे में बताने जा रही हूँ जो जिसकी जड़ अगर आपको प्राप्त हो जाए तो इतना उसका चमत्कार है, अगर उसको सिद्ध करके रख लिया जाए तो कितनी भी खराब किस्मत हो कह लीजिए, या कितना भी दरिद्र व्यक्ति हो, कितनी भी गरीबी हो, उसे धनवान बनने से नहीं रोका जा सकता। क्योंकि अगर वो जड़ी अपने पास रख ली जाए सिद्ध करके, और असली जड़ी होनी चाहिए, अगर रख ली जाए तो व्यापार में वृद्धि, अगर घर में रखी जाए तो सुख समृद्धि बनी रहती है। मंदिर में अगर उसको रख दिया जाए तो घर में कलेश बंद हो जाता है, मतलब आपस में परिवार में प्रेम बढ़ता है। अगर तिजोरी में रख दिया जाए तो मतलब धन को खींचने वाला एक तरह से जड़ी कह लीजिए, जो अपनी तरफ धन को आकर्षित करता है, क्योंकि बहुत ही अद्भुत, बहुत ही चमत्कारी जड़ी है। आज मैं उसी की जानकारी दे रही हूँ दोस्तों। उसे जानने से पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में घंटी के बटन को भी दबा दीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, ये जो जड़ी है विशेष रूप से पहाड़ों में के जंगलों में पाई जाती है, मध्य प्रदेश के जंगलों में, और विशेष रूप से नेपाल में पाई जाती है। आप सभी जानते हैं कि नेपाल मतलब भरपूर जंगलों से भरा पूरा हुआ देश है। वहाँ पर आपने देखा है पतंजलि के जो ये रामदेव है वो भी जाते हैं, और वहाँ उनका मतलब आश्रम भी बना हुआ है, क्योंकि वो वहाँ की जड़ी बूटियों को अच्छे से जानते हैं, पहचानते हैं, उन्हीं का प्रयोग अपने मतलब हर चीज़ में करते हैं, जो आजकल सब जगह मतलब उसकी जो प्रोडक्ट है बिक्री हो रही है। तो दोस्तों, तो इन जगहों पर ये पाई जाती है। उस पेड़ का नाम विरूपा है। आप चाहे गूगल में सर्च करेंगे तब भी आपको उस वृक्ष का नाम बहुत मुश्किल से मिल पाएगा, लेकिन जो उस जड़ी का नाम है हत्था जोड़ी, आपने बहुत सुनी होगी, आजकल बाजार में भी बहुत बिक्री हो रही है, लेकिन वो नकली होती है। मतलब हत्था जोड़ी के नाम पर नकली जड़ी बेची जा रही है जो कोई भी असर नहीं करती। अगर असली होती है तो ही उसका मतलब चमत्कार है। और उसको सिद्ध करके अगर घर में रख लिया जाए या मतलब व्यापार स्थल में रख लिया जाए, तिजोरी में रख लिया जाए, और मतलब कहीं भी उसको अगर सिद्ध करके रखा जाए तो उसको अपने आप ही चमत्कार दिखाने प्रारंभ कर देती है। आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती, चाहे आप कोई व्यापार करें, मतलब कहीं ना कहीं से आपको धन प्राप्ति के योग रास्ते खुलते चले जाएंगे। और आप देखेंगे घर में भी रखने से उसका वातावरण ही बदल जाएगा। इतना मतलब प्रभाव है, इतना चमत्कार है इस जड़ी का।
क्योंकि इस जड़ी को हत्था जोड़ी, देखिए इसका जो जो इसकी जो आकार होता है वो जैसे इंसान के हाथ होते हैं ना, मुट्ठी बांध के ऐसे, तो इस तरह से होती हैं वो देखने में। दो हत्ता मतलब हत्था जोड़ी होती है, जैसे हम इंसानों के हाथों के आकार की होती है, जैसे हम मुट्ठी बांध के करते हैं, पंजे की तरह दिखती है शेप उसकी, और उसी को मतलब इसीलिए उसे हत्था जोड़ी कहा जाता है, क्योंकि वो हाथों के पंजों जैसी होती है उसका जो आकार होता है। लेकिन वो बहुत ही दुर्लभ होती है, अगर आपको कहीं मिल जाती है। देखिए हमेशा असली चीज़ को रखनी चाहिए, नकली तो बाज़ार में बहुत मिल रही हैं। उसको पहचानने के अभी मैं आपको बताऊंगी दोस्तों, उसको बहुत ही चमत्कार है, उसको आप रख लीजिए, उसको सिद्ध करके, उसको सिद्ध करने की विधि और उसका प्रयोग मैं उसकी मतलब अलग वीडियो डालूंगी, क्योंकि बहुत लंबी हो जाएगी। आज मैं सिर्फ आपको ये बता रही हूँ, जो हत्था जोड़ी होती है माँ चामुंडा का ही रूप माना जाता है उसे। तंत्र मंत्र में इसका बहुत प्रयोग किया जाता है। इसका इतना चमत्कार है, अगर इसको आप रख लें तो कोई भी आपकी तरफ मतलब वशीकरण हो जाता है, इतना इसका प्रभाव है। आप इसे मतलब पढ़ेंगे तो आपको बहुत हैरानी होगी कि इसका इतना चमत्कार है। ये सिंदूर में रखा जाता है, देखिए इसको मतलब चांदी की या तांबे की डब्बी में रखा जाता है और मतलब इसे सिद्ध करके ही रखा जाता है। आप चाहें तो ब्राह्मण से भी इसको सिद्ध करवा के रख सकते हैं, नहीं तो आपको मैं वीडियो डालूंगी कि आप स्वयं भी इसको घर में कैसे सिद्ध करके रख सकते हैं और समय समय पर कब कब इसको सिद्ध करना चाहिए, तभी इसका मतलब आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों ये जो हत्था जोड़ी है माँ चामुंडा का रूप माना जाता है, माँ कामाक्षी का देवी का रूप माना जाता है और काल भैरव का रूप माना जाता है। इसका इतना प्रभाव है, अगर इसको जो भी रख ले अपने पास, चाहे उसका कोर्ट कचहरी का काम हो, कोई भी समस्या हो, भूत प्रेत तंत्र मंत्र किसी का भी प्रभाव आपके घर में आपके परिवार में नहीं होगा। आपका व्यापार स्थल पर इसको रखते हैं तो आपके व्यापार में वृद्धि होगी। आपको कोई ना कोई ऐसे मतलब योग बनते चले जाएंगे जिससे कि आपको धन प्राप्ति के योग बनेंगे। इसका बहुत ही चमत्कार है दोस्तों। इसको सिद्ध करने की और इसको रखने की विधि मैं अलग से आपको वीडियो में ज़रूर डालूंगी। दोस्तों मैं इसको हमारे पास रखी हुई है, मैं आपको ऐसे ही दिखा देती हूँ। देखिए ये तांबे की डब्बी में रखी जाती है, इसको मैं आपको खोल कर भी ज़रूर दिखाऊंगी। और ऐसे खोलूंगी तो आपको दिखेगा नहीं, तो अलग से मतलब इसकी वीडियो मैं डालूंगी, आप उसको देख लेना अच्छे से। और इसके बहुत ही चमत्कार है।
डब्बी में ही रखी जाती है। मैं अभी आपको इसे खोल के दिखाती हूँ, आप ध्यान से देखिएगा। ये देखिए, ये सिंदूर में रखी जाती है। इसका जो आकार होता है, आप ध्यान से देखिए, जैसे मुट्ठी बंद करते हैं ना हाथों की, सेम ऐसे होता है। ये देखिए, आपको दिख रहा होगा, ये मैं पीछे से भी दिखा दूं आपको मैं। ये देखिए, ये एक जड़ी होती है जिसका आकार बिल्कुल हाथ के पंजे होते हैं ना, सेम जैसे मुट्ठी बंद कर रखी हो हमने। ये देखिए, इसीलिए इसका नाम हत्था जोड़ी है। ये देखिए, इसे देख सकते हैं आप, इसका आकार बिल्कुल, और ये सिंदूर में रखी जाती है। कभी भी इसे गंदे हाथों से, जब आप पीरियड्स में हो तो बिल्कुल भी इसे टच नहीं करना चाहिए। मेरे पास और भी चीज़ रखी हुई है, इनकी जानकारी मैं आपको किसी और वीडियो में डालूंगी।
दोस्तों, अगर आपको, मैं आपको ऐसी ही अच्छी अच्छी जानकारी देती रहती हूँ वनस्पति के बारे में, ऐसी जड़ी बूटियों के बारे में, जिससे आपको लाभ हो सके। दोस्तों, अगर आपको मेरी जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करा करें। आप सभी को जय श्री कृष्ण।